मेरी कुस्शिनिंग हो रही थी तो मैंने कभी देखो जुतने केसे रे ऊपर मनाए जुतनी मेनाथ मेरे ऊपर कर रही है इतनी दावदी मिराहिम पे कर लेते रें सिरंडर कर देता हो तो चुछ जोलाई को टिकेट मिला था है और चोबिस जोलाई को मैं तिहार जिल पर था मेरी वाइफ आड़ी कहती है अब तो चाहे कोई गोली भी मार देना तब भी पिछे नहीं तो मैंने कसम खाई थी कि मैंने जो जूते पहने हुए थे ना तो इनको तब बदलूगा जब मैं हरा दूंगा सामने लेगा और मुझे आज भी याद है 28 दिसंबर 2013 को मैंने शपत ल हुआ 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 है अब बहुत शुक्रिया जैन साब अपने समय निकाला आज हम आपी की कर्म भूमी पना थोड़ा बताए हम कहा है आज अब हम लोग रजोपडी लेक में ये रजोपडी जो हमारा गंपुरी पाधिते बना हुआ है यह पर सीवेज वेस्ट इसमें एक छोटा हो था इसे पांड था अचा इसे पूरे यहां के आज पास के जो धर बने हो उनका इधर घर बने देखे हैं तो उसका सारा वेस्ट वाकर यहां पर खटा होता था बहुत बद्बू आती थी बहुत गंदगी थी तो अब इसके लिए सीवेज ट्रीटमेंट के लिए हमने बिल्कुल इनोवेटिव तरीका निकाला इसको नेट्रल वेस है जो आपने जब प्लांटेशन देख रहे हैं यह सब सीवेज ट्रीटमेंट का सिस्टम है इसके नीचे साल में एक बर यह चट्पुजा के लिए इस जगे को इस किया जाता है तो इन पेड़ों का भी इसमें कुछ रोल है यह सारे पेड़ों का ही रोल है जितने लगाए गए ना यह बैट्लेंड स्पीसीज हैं आप देखेंगे एक दो ती चार पांट छे तरही बैट्लेंड स् तूस बहुत में सकाच्छा उनकी जड़ों के अंदर जो बीजिया होता है भीत्रिया सारी गंद्नी को खा जाताए तो इसको साफ कर देताय मार बहुत ही और जितने भी इस भी स्ट्म से उनसे हमारे ज्या जो उसारे जो इस निंदे अन भी हो जाता है को एसे बिए धितने तो बिल्कुल नेट्रोल बनाया है जिमोंस्टेशन के लिए बनाया था बिल्कुल शांदार है आप इसको बहुत बड़े स्केल पर रिकीट कर रहे हैं दिल्ली के अंदर लगबख 200 वाटर बोड़ीज में काम करने जा रहे हैं ऐसी 200 वाड़ीज और मनेंगी क्या बात तो यह अब सारी जिन के पड़ते रहे हैं जरूरीन के मुझे सब कुछ आता हो बहुत सारे लोग एक्सपर्ट सेंसे सीख सकते हैं बता सकते हैं बट हमारे को चूस ठीक चीजे चीजे चीए अब जैसे वह था कि अगसके अंदर में में आपके एस्टी बनाने जाते हैं बहुत पै नहीं दो जब से अंद्वी पार्टी गोवर्मेंट आई है उसके बाद ही एक्सपरीमेंट शूर अब इतक तक जादा सरकार ने होता कि सरकार में होता किसी जस किया है पहले क्छा इंसे को रिपीर करते हैं हमारा सोचना तुड़ा लग है कि ऐस नहीं कि जो हुआ उसी को कर जाए उसके अलावा भी बहुत किया जा सकता है और बहुतार एक्जम्पल्स हैं जो कि अच्छी चीजे है आप सर्च करेंगे तो आपको नेचुरल वेट लेंड्स के नाम से बहुतार चीजे मिल जाएंगे उस भी को में बनाया है तो दिल्ली में यमुना क्लिनिंग के ओपर सरकार बहुत अग्रेसिवली काम कर रही है इन वेट लेंड्स का उसके साथ को इताना वाना वाना बिल्कुब आपको दिखाई देगी अभी एक्सपरिमेंट स्टार्ट किया है यहां पर अभी तक फ्रोटिंग प्लांटेशन नहीं थी जो यमना के लिए हम फ्रोटिंग मे अभी आप इसको भी हम प्राइब कर देखे हैं यहां पर बीज अभी तर्टिंग लगाए है और उसके बाद स्टार्ट कर रहे हैं इसको इसको किया जाए जाया जाए यमना क्लिनिंग के लिए तो अभी तक सभी के थे बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स होने ची बड़े ब अभी हमने देखो कहा था इस टम में कर देंगे जाए ज़ेड़ साल चला गया साड़ तीन साल बचें अभी भी साड़ तीन साल के लिए तो कह सकते हैं कि यमना क्लिनिंग देश का पहला एक जामपल होगा जहां पर नेचरल तरीके के साथ साथ सांटिफिक एक्सपरिमेंट के साथ सांटिफिक तरीके को इंप्लिमेंट करते हुए यमना की सभाई होगी बिलकुल दोनों को अभी हो क्या रहा है कि दिखो साइलोज में सब लोग काम कर रहे हैं एक मालो हाई-टेक कंपनी हो है वह वह बिल्ब एक साइलो में कार रहे हैं एक नैच्छल सिस्टम पे ग जैसे कि एक्जाम्पल के लिए अगर नेच्टरल बेट लैंड के अंदर आप एरेशन कर दें किसने ट्राइग नहीं किया पर नॉर्मली हमारे स्ट्रीवेश ट्रीप्मेंट प्लांट के अंदर पहले प्राइमरी सेट्लिंट टैंग होता है उसके एरेशन होती है एरेशन में करने सेख़रोग स्ट्रीपेंट इसके अखिजन देते हैं तो मैंने कि अगर घ्र दो जो जाए कि तो कि एक कंवाइन करने के जड़त है बहुत कुछ ध्यान दिया के लिए इन दो इन्नोवेटीव तरीशे यूज करने के जड़त है पर दो कुछ दिल्ली सरकार में इतने सा पानी एक बड़ा मंत्रा ले है पानी पर हम देखने इस ने सरकार बहुत अगरिसिवली काम कर लिए और क्या क्या खिया अब है और कैसी चीज है जो आपके दिल के बहुत का लिए तब सबसे कहले तर मैं पता हूं दो चीजिए है इस टर्म के अंदर यम्ना नदी को क्लीन करन है और यमना नदी को क्लीन करने के लिए कई सारी कंडिशन से हैं पहले सारे नाले साफ करने पर हैं यमना नदी के अंदर जिस भी सीवेश ट्यूटमेंट प्लांट से गंदा पानी जाता है उसको साफ करना पड़ेगा उसा पूछ करेंगा अभी तक क्या था कि हमारे बहुत स अधिक आते हैं तो उसको Soong Cala सरह करना है थोड़ए सीवेश ट्रीटमेंट प्लांट है उन सभी को हम ठीक कर रहे हैं औ değiş कम पैसे सरी करें जितने ही नजएगर डेन, सप्रिमेंटरी रेन, बारापुला डेन, जगाजीपूर डेन, जितने भी ड्रेन्स हैं, उन सब के अंदर हम एरेशन करेंगे, फ्लोर्टिंग प्लान्टेशन करेंगे, इंस्यूटू ट्रीटमेंट करेंगे, ताकि यमना में पानी गिरने से पहले, हंड्रे परसेंट पानी तीट हो जाए, और उसका डियो लेवल, डियो लेवल होता है, तो यह पानी ठीक है, और आपको देखिएगा, तीन-चार साल के बाद दिखाएंगे, यमना के अंदर में बता दो, दूसरा, 24 गंटे पानी, अब लोग बडास्च्री होता है, कि यह तो पानी है, तो कैसे करें, यह सामने आपके इने तलाब बना है, यह सब उसके रास्ते हैं, जो पानी हम उठा के इसको ड्रें में डाल रहे थे, ड्रें से वो गंदा पानी, सब ड्रें को गंदा करते हुए, यमना तक जा रहा था, फिर समुन में जा रहा था, अब हम इंको र यह पानी सीधा रिचार्ज हो रहा है, और पीरेट जब रिचार्ज होता रहे हैं तो दिली का राउंड लबल उठेगा, ऐसी हमने से पल्ला में अपने अपने अप्स परिमेंट देखा होगा, जो बाल का पानी होता है, बाल के पानी को हमें बहुत बड़े बड़े बनाए, तो जितने भी हमारे जबलो टीपी हैं, उनके पास हम लेक्स बना रहे हैं, उन लेक्स में हम जो गुड़ पालिटी बहुत बढ़िया पानी होगा, टीटी बटर होगा, उसको अंदर में लेक के अंदर डाल देगा, वो परकुलेट करेंगा, पूरे साल करेंगा, एक दिन से जो पानी कभी खतम ना हो, उसको बार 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 एक आपको फॉर्मला बतायता हूं, जितना पानी हम यूज करते हैं घरों में या किसी भी उसका असी परतीशत पानी माना जाता है, थम्रूल है, कि 80% वाटर जो है, वो वापस सीवेज में आ जाता है, अब उस 80% को अगर टीट करके रिचार्ज कर दिया जाए, और उसका फिर से 80% निकाल लिया जाए, तो 50% वाटर, 50% पानी तो आपको मिल गया, अगर दिल्ली में हम 4000 MLD वाटर पर डे सप्लाई करते हैं, तो उसमें से 2000 वापस निकाल सकते हैं, तो थियोरी में बहुत असान है, मैं बहु सुलीशन्स होंगे, सुस्टेनबिलिटी के लिए सुलीशन्स होने, ज्यादा तर लोग क्या कर रहे हैं कि जैसे बारिश आती है, सबसे पहला काम क्या होता है, कि बारिश के पानी को दो मिनट के अंदर, नाले में जाना चाँछिए, तो मिनट के अंदर जम्दा मनदी में तो इसके बाद समम्यो और संस्क्त को सितने जल्दी से जल्दी सम्म्ति जलते से चला जा की आपको कि आपको साल में एक वारी थे साल मिलने लगे बीता उर्ड मिली मालों आपको इखटव थे लाक रों गरे शाहर लाक मिल गैसे अब फट्र फटकर तो एक निको दिली को गरिश का पानी मिला उसको सरजोना है इसी तरह से जो आपने पानी यूजा कर ली है बिर भर वाटर साइकल सो सिंपल बिल्गुल सिंपल से है के समंदुर में सारा पानी पहुंचाता है वहां से पानी भाप बनकर उड़ता है अब दो तरीकिसे जमीन वापस आता है आप बारिश के रूप में या बर्फ के रफ में आया जमीन पर पड़ेगा फिर नदियों से फिर वो उसको जल्दी नियुद भीज तो जो हम सॉलूशन ला रहे हैं और मैं यह कहोंगा कि लग्या के बहुत जो आइडिया करने का मुटा मुला है और यह देश के लिए दुनिया के लिए वी एक्जांपल्स हो गहा है कि कई लोगों ने बहुत सर लोगों ने चोटे एक्सपर डिल्ली पहला सिटी है जिस में हम करने जा रहें उसका कारण नहीं कि रहें कि हम दो खुड़ आप करने के लिए तो पर चा Tenn Pra ounces लाये करने के लिए और पानी कहां से लाएंगा एक्र पिечатर वॉटर ल्चाना बहुत यू stitched कि दिल्ली के अंदर जितना पानी है उसे दुगना पानी और लिया है। कर दिल्ली में जैनेटर गाइब होगे जन्री होगे जोटी फंटे पानी तो तो हमें भी मज़ा आता है हमने कोई बात नहीं है कि कम से कम लोगों को लगतो रहा है कि असंभव काम है संभाव को संभाव करके दिखाएंगे तब ही तो कुछ बात है तो मैं तो अपना पता सकता हूं मिले जिंदगी में हर चीज पे जब तक लोग शुरू में हसे नाम मुझे मज़ा नहीं आता है है जब तो असका मजाग ना बनाए क्या एडिया होगा है तो मैं कहते लिए चार उल्टे एक सिधा बढ़ गया एक सीधा हो अब कर देगा और मैं जिंदिगी में जिन्दीगी में थे चादर तर लोग इसलिए कुछ नी कर पाते हैं कैसे फेल होगे तो क्या होगा नहीं हूआ तो क्या होगा इसलिक कमिट्मेंट के बारे में हम ने हमाजार मुला कि बनाएंगे तो एक रहा है तो हमने पहले साल में बना दीए तो बन जाते तो हमारे लिए पाइदा था जनता के लिए इंपेक्ट जो आने जो आइडिया है कि भी 10,000 की आबादी पर एक महला किलिंग भने वो तो नहीं होता तो हमने एक हजार का टार्गेट रखा पांसो तो बने ना अब लोग कहते हैं हजार कहें थे पांसो बने मैंने विप अगर हम 200 का टार्गेट लेते कोई पांसो कोई करने कि करा लो थे लुग इसको करें शेयर करें हमसे जो पूछन है कोचे हम वाइड ली देने को त्याहर है एक छोटी सी बताता हूँ हो रोड एक्सिडेंट विक्टिम के स्कीम लेके आये हम लोग चार साल हो गए कि दिल्ली की सडकों के ऊपर किसी का भी एक्सिट हो जाए चैनली का रहने वालो दिली से बाहर का कोई हो अगर दिन्डी की बा 10 लाख लगें, 20 लाख लगें, 5 लगें, 1 लाख लेए, कुछ भी पैसा लगे हम पर लेते हैं, तो हमें आशा थी, कि बहुत अच्छे स्कीम है, तो आपने ताजिफ की, सारी अधनीया ताजिफ करिते हैं, कि भी अब तो देश के अंदर सोरी सरकार इसको कॉपी कर लेंगी और करना चाहिए था मैं आपके माधिन से अप्रिल कहना जाता हूं कि भी स्कुपी कर लो बड़ी सीस्की में कुछ नहीं करना अपने अस्पताल खुले हुए हैं अस्पताल बने हुए हैं जो नियर रिष्ट अस्पताल है महाँ पर कोई भी ले जाए उसको पे कर दे सरकार कुछ भी नहीं करना पर देखो पॉलिटिक से ऐसे चलते हैं कौपी नहीं करें अभी तक भी नहीं करें मैं चाहता हूं कि लोगो पता लगे कुछ लोग दबाव बनाएं सरकारों के उपर इसको कॉपी कर लें हम एक चीज़ और करते हैं साथ में जो लेके जाते हैं इसको 2000 रुपी का इनाम भी देते हैं ताकि उसको भी थोड़ा इंसेंटिव रहे तो मेरा ही मानना है कि जो भी अ कि महला के लिए कुछ राजियों ने बनाने स्टार्ट की हैं पर किसने महला के नाम ने रखा कोई बात тоб nocks को छोले पकुछ इक नंबर की सिर्ण निहीं कर दो सुत खर को कि अ नंदर के उन्दर वीखर चार डान मुझे और जोड़न सब्सक्राइब करने लगी तो हमारे लोग करने लगी तो यह काम तो हमारे लोग करी रहे हैं जो धर्मात्मा लोग है वह बहुत अच्छा कर रहे हैं कि कैल्कुलेशन्स इतनी सटी कितनी कुएक है कभी कि मैं चंबित हो जाता हूं कि इतना क्विकली कैसे आप काल्कुलेट कर लगे उस समय जब आप स्कूल में थे तो मैस के टीचर कौन थे कि मैंत्मेटिक्स का तो ना पता किया है कि बहुत ही बेक्ग्राउंड ऐसी रही कि जो कैल्कुलेशन्स इन शुरू से कैल्कुलेशन बड़ा आनंद रहा है मेरे को कभी डिफेंशेशन इंट्रिगेशन केल्कुलेशन समझने यह और उससे पहले का मैंत्स बहुत असीजा स भार सप्के होते तो उसमें जीतने की सबको लाद क Hauti कोण गीते सब लोलोता था तो वो वर्भल करकर के कघर कर आजब चाने की हाले है कि दूसरा मैं बता दूंब बच्छपन से क्या रहा कि पछिए बोथ हवाई के लिए बनाए हर संगा हर्चीज के बा सिवारे मेरा नाम करेंगे तो इतने लोग होंगे तो इतना ही हो जाएगा इसको मिलाएंगे तो इतना खर्चा हो जाएगा तो कहते थे इतना जड़ासा पिद्दासा तो है यह लाख रूपर यह बात करते हैं कि अगर मेंटल के लिए हमेशा से यह रहा है कि उसको अगर मेंटली केल्पलेट नहीं करें तो क्यों नहीं जाता है जुड़ती नहीं वह कहता है कुछ भी करके दिखा दो कोई नहीं पूछ रहा जंता अगर इस बात पर वोट देने लगे ना कि बैसे यह ब्रिज्ज जो था कि अर्विंद केज़ेवाल ने सो कोड़का बनाया अपने हजार कोड़का क्यों बनाया अगर इस पे बहस चालू हो जाए तो मजा जए अगर वो कहें कि जो सीवेश स्टेट्मेंट प्लांट जा जो नदी क्लीन करने का पहले बजट 15,000 कोड़का था 20,000 कोड़का था वो 10 कि कैसे आगया नबबे परेंट काम कैसे हो गया तो फिर तो सब को हिसाब लगाना पड़ेगा तो को उनको जरुत नहीं है तो रहो चाहते भी नहीं है लोगों के सामने है कारन है ना देखो चाहता ज्यादा बड़ा प्रजक्ट पॉस्ट होगी उतना ही तो कुछ मिलेगा अब मैं एक्जामपल बताता है छोटा था भी साथ दिन कुला पिसले हमते की बात है तीन बैरल है उखला एस्टी पी में जाने तो 662 प्रोड का अप्रूब पॉस्ट थी जिए उसकी 600 बास्ट प्रोड मैंने इसके कई मितें किये तो कि मैं कुछ आर्किटेक्ट हूं अब म कि मैंने फूर से ऐसे किया है क्यों जायता कंसुल्टेंट मिर साथ ऐसे कर दिया का तख थे सर यह तो पॉसिबल नहीं यह तक हुआ नहीं है तो मैंने तीन चाव सुलेशन बना कि मैं खुदी बना तो मैं अब अर्किटेक्टेट्ट ब्राब जादा कर रहा हूं अब 60 कोड़ से कम में होगा और टाइम पीरेड भी कम लगे गा तो मुझे लगता है कि हमारे को इस तरफ ध्यान देने की जुरत है आउटपुट किया है और कोस की तरफ किसी का ध्यान नहीं है ध्यान यह कि कितना खर्च किया लोग क्या बताते हैं अपनी अपर करवें मैंने जी एक हजार कुर्ट पर ब्रेज बनाने पर लगाए तो इंपोर्टन यह कि लोगों को सर्विस क्या मिली उसे फैदा क्या हुआ हुआ क्या है कि पॉलिटिक्स को बिल्कुल अलग जिसे होता है अलग-अलग केरियर थे एक डॉक्टर बन गए एक फोजी बन गए अलग-अ पॉलिटिसमिल जा जो पॉब्लिक सर्विस थी ना पॉब्लिक सर्विस तो करी ख़तम होगी कहते हैं जो सबसे नलायग यह सबसे उद्धन भी नोगिन राभिद महास्तों बचाप अधर जो पढ़ा लिखा है यह जो पड़ा लिखा है तो डोक्टर बन जा को एंगिनेयर कि अधर बने चाहिए तो सबसे बड़ा उन्होंने फिल्ड खाली शोड़ दिया तो नेता बन जाओ और तुम जनता को तंक करो पीटे और दूसरा कि हमारे लिए क्या हुआ है कि हम दो कहते है राजनीती से दूर रहना चाहते हैं जनता जादर क्या है हम तो जराजनीती में ल सक्राहिए ढहिए तो आपकी पॉर्रेन इसके स्क्राइम परो शहीं कि अपड़ेशा कारन है कि नेताव यह टीरिका निकाला है उन्होंने पके भक्त बना दिया कि कहते हैं यह हमारी पार टी वागा है जैरह कहते हैं आप जच्छों आप रहाए जो अच्छा काम करें इसको हम क्या करते हैं कि चश्में का कलर भाज़ आखी और हैंट हमारा रंग हरे रकार्ट इस मे तै दो क्हता हूं कि पोलिटस्टी बात करने लास्के तीन महेन कर लिया झा कि तो काम करने चैना Аप की काम की भात करो ना किसं keen ते चुना है क्ल पब्लिक में याख पुल्हारे है हमारा चल रहा रहा है वहां पे जब मैं बोलता हूं कि आप मुस्से क्या चाहते हो चूछता हूं लोगों से तो उनके डिमांड क्या होती है कि पार्क में जूला लगवाद हो सर आपने दो लगवादी थे एक और लगवाद कुछ लाइटे लगवादी सर 70 लग बहुत अच्छा लगा तीस और लेते हैं उसके पूछता हूं कि किसी ने हेल्थ के बारे में कोई क्वेश्चन है एजुकेशन के बारे में कोश्चन है को बड़े इसूज है ना उनको बड़ी चालाकी से नेताओं ने परदे से गयर कॉता है अपने देखने ने सिखाया जंदा को बता दिया कि तुमारे यह तो पॉलिटीशन का मतलब है तुमारे कली का गड़ा बढ़ जाए बस इससे आगे कुछ ने होना चाहिए बाकि अपने हां दूसरा आएको जी कहते हैं फ्री में कुछ नहीं होना चाहिए उस जंता को कहते हैं तुम टेक्स देते रहो उस टेक्स बतले मांगना कुछ मत तो बहुत चलाकी से बतायागी और मुझे आसमें सबसे दिकत क्या हो रही है कि पढ़े लिखें लोगों बड़ी जल्री से को बनाए बनाने के लिए मीडिया का बड़ा यूज किा गया इंदिए कि निनी होना चीए इस अट अट्यार विजवरान री आग कि आप ठेक्स मि अब मैं बड़ा सा पोजर मनाऊंगा उसमें प्रियांट खा जाँगा तो तुम कोई आपती में हो जी और अगर वही काम जैसे 660 कोड़ का 60 कोड़ में कर दिया 602 कोड़ पे बचे उस 602 कोड़ में आपको कुछ फ्री दे देते हैं यह से कैसे कर सकते हैं अब फ्री में कैसे अरे यार कमाल हो गया आपका पैसा में बर्बाद हो रहा था उसको बचा लिए आपको वापस कर रहे हैं जैसे में एक्जम्पल देता हूं छोटा से नो दूसरों को कौपी करना चाहिए बहुत ही सिंपल सी स्कीम है कौपी करने लाएगे हैं हमने एक अडिट कर आया कि एक आमराइ की मशीन हमारी बिल्डिंग हमारी सिर्फ रणिंग कॉस निकाली ओपेग्स क्या है ऑप एक नकला अठारह जार उपर आमरे अच्छी और अठारह जार वे कामरे था और दो साल की वेटिंग फिए जनता को तीने देने पड़ते थी सरकार को ऑठारह जार का अब कहीं भी जागे करा लो हमारे हस्पटाल में जाए दिली सरकार के वो डॉक्टर सब लिख देंगे या पॉलिक्री में जा लिए कोई पैसा नहीं देना और मैं कितना पैसे देता हूं मतलब जो सरकार की कॉस्ट थी उसे उसकी कॉस्ट लगबग साथ गुना का में दूसरों से छी जार लेते हैं हम से 24 क्यों लेते हैं बल्क में काम करा रहे हैं बल्क रिसकाउंट मिलता है तो मेरे लिए कितना असान है कि उसी पैसे में साथ मेरा ही होगे और कोई कैपिटल कोस् हम जनता को यह लगा कि जहांपर मैं पैसे देर चरा सकता है मुआ उसी जगे पर सुन जगे के प्री हो रहा है जिस जगे पैसे दे करा रहे है तो यह स्कीन तो नकल virginal लगे नगे कर दे लोगों को आदत प्रजेए घर जूबाइगे घ्र जा ने ने मैं तो आपके मादन ने इसको कम पैसे करके दो ना अगर वह बड़े बड़े शर्माइधारों से बड़े लोगों से बड़ा-बड़ा पैसा लेते हैं तो उनके लिए काम करेंगे ला हम जनता से ले रहे हैं पहली बारी यहाँ है आमाद्मी पार्टी एलेक्ष्ण में आई और आमाद्मी पार्टी है तो हमारे पास दिखाने के लिए एक ही चीज है वह है काम और इसलिए काम पे लगे हुए है पिछला जब हमने फार्स इलेक्शन लड़ा अठाइज सीट आई थी तब लोगों नहीं पता था वही काम की बात ही जब सबसेट हैं तब भी हमने 49 दिन का काम किया था लोगों ज्यादा काम नहीं और अब की बारी फिर काम पे रोट पड़ेगा और काम मैं बता रहा हूं कि शिक्षा के उपर स्वाष्टे के ऊपर बिजली के उपर पानी की उपर सफे काम कार रहे हैं उचाथ में दो कम मैंने नहीं बता दी तो मेरे भी एक नए अनुभव है कि कैसे हम एक वेट लैंड में शूट करें हैं जो एचली सीवे स्टीटमेंट प्लांट है जिस आपने बताया है अचंबाई वली बात है तो और क्या जैंसाब और क्या अचंबा करने वाली है सब दिली सरकार अरब कुछ दो दीन एक्स्टर आज कर स newest और खिषर अने शूगित अनुव Hosp ो स्ट doisफ हीं ये कर के लिए कऊने क्व डीर पनी को लिए कि अब ज़ाए तो चैलेंगे अगbesितानी निगालव है तो यह जैंद मेरा है कि जो आपने पानी सप्लाई दिया उसका तो निकालने के लिए अगर बोरबल से निकालते हो तो कितने हचारों बोरबल लगाने पड़ेंगी पॉसिबल नहीं है तो अभी बहुत इनोड़िटिव तरीके के कुछ बेल्स बनाया जा रहे हैं वह वह बात एक्सपरिमेंटेशन है अभी जो साइट के ओपर चल रहे हैं तीन वह इसे चाल रहे हैं तीनों कि लग लग डिए मेरे मेरे पास है कि वहां पर हम वैल लगाते हैं फंडेशन के लिए जो बाराता पुलना भिल्स बन रहा है फिर दूसरा आइडिया मिला है जो हमारे पाइल सोती है जो जमीन के अंदर पाइल करते हैं वो भी फांडेशन के लिए होती है तो मैंने 42 पाइल को जोड़ दे एक कुछा दिया अब सारे इंजिनियर्स हाथ फूल के कहते हैं यह क्या कर दिया अपने ऐसे तो कभी बना नहीं मैंने ट्राइ करो तो कि अधिने पॉसीबल ले में देखो फिर मैंने बना के ड्राइंग बगरब दिया तो कहते हैं तो दिन बद बड़ा मजा आने लगा उसकी वेल-सिंकिंग तो पाइल थी 42 पाइल बन चुकी है ऑब उसमें जो में से मिट्टी मिलें काल से स्टार्ट हो तो तीन अलग अलग चल रहे हैं उन में से तीनों को अलग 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 तरीके से चोथा भी जल रहे है को चोथे में हम कर रहे हैं कि जैसे हम बोर्गल करते हैं बोर्गल का जो पी ग्रेवल भरते हैं उसके लिए डाया बढ़ा रहे हैं तो कई सारे एक्सपरिमेंट बहुत सा इस उन्वेंशन पर इलेक्टिसिटी का यूज कैसे किया वह जै इजिए इनोवेशन तो बहुत सारी चीजे दुनिया के अंदर हैं और दिखो मुझे तो बहुत सारी चीजे भी कह सकते हो जा सोचने कर सकते हो कि मेरको लगता है कि अलग तरीके से क्यों नी कर सकते हैं एक्ज आप अնग्री गषिकर के लिख सकते हुँं अब अगर सोचे से लिख सकते हुं अब अगर सोचने बैठेगे तो निभ्लास को you कि वही काम लिखने काम सो चीजों से अग लग टोज सकते लिगए हुं अब दूसरा कोशन आता है अब पैंसिल को किस किस में लग सकते हूं पैंसिल लिख लेंके काम ले सकते हूं पैंसिल से आपके अपना बाल करके जुड़ों में लगा सकते हूं पैंसिल से आप स्टीट फरनीचर बना सकते हूं पैंसिल के टाइप में बच्चों के खेलने की ज दिया हुआ है तो मुझे क्या है कि मुझे चीजों को दूर से देख़ से बहुत मिला और मेरे आठ ऐसे अधाले अधाने लेक्रिशी टीचिते वी डेख़ तब को सब को देखने का मेरे को सबकी तब डेर तो मैं किसी भी चीज को कहीं वी लगा देता हूँ मैं आपको एक शेयर करना जाओंगा एक फस्ट एक्सपिरियंस जो हो मेरा जब जलमंत्री बना में तो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट देखने गया पहली वरी तो मेरे दिमा में पिक्चर थी कि भी सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट जो होगा ना रिफाइनरी की तरह से फोटोस मैंने देखी थी बहुत कि असले कर चाहिए शांदार होगा तो मैं दिली गेट पर हमारा सिवेज ट्रीटमेंट प्लांट है मैं देखने गया और वो लग्की ली डिली का बेस्ट बन ऑफ दाबेस्ट प्लांट जिसमें की आउटपुट जो परामिटर से जो नॉर कि जो गंदा पानी आता है उस पानी को टेंक में रखके सेटल होने दिया जाते उसके प्रेम रे सट्लिंग टैंक और सुर्फ लो करके पानी साफ होके निगला थर्टी फॉर्टी परसंट गंदगी समें बहड़ जाती है सेकिंड लेवलाथा है उसमें एरेशन करते हैं एर तो इसको ऑक्सिजन की एर देते हैं एर में 22 परसंट 21 परसंट नोटी है तो सेकंड लेवल पर उसके दो इसके इसे किया दो बरे देते थे और थर्ड के अंदर फिर से एक टैंक था जिसमें पानी सेटल जाता जो गंदगी थी नीचे बढ़े जाती है तो मैंने दस बारी किहां नमीट होता है सब कुछ इसको बायो मिम्क्री कर ते मिंस कर रही हैं वहीं कर रहे हूं उतना अच्छा नहीं कर पाते पर उसकी तरह से कोषिश कर तो मेरे लिए क्या हूं इतना असान हुआ समझे और सब जो अच्छा ज tumple देख लिया मैंने पहले बढ़ी तो मुझे आप समझ में आगे हैं और न किसी भी थरसे कर लिजी आप टैंक जरूरी ने आर्स जी पहीं बनाए बनाएं अभी जिसके सामने बैठेहे हैं इसके अंदर मैंने फ्लोटिंगा्टेशन कर दी इस प्लांकिन पानी चाफ साफ नहीं हो रहा है इसकी जड़ों से यह नहीं हो रह उसको खा जाएगा. उसको खाएगा कब जोसे ऑक्सजेन में लगा देंगी. ऑक्स्जेन के लिया में फ्लोटिंग अइंटर लगा देंगी तो इसके अंदर क्या होते यह भी सारे काम वह करेंगा जू कर रहा है. तो क्या था कि मैं दूर से देख पा रहा था, तो मेरे लिए बहुत असान रहा, दूसरा क्या था कि मेरे को यह मिला जटका मिला, फिर मैं इसकी डिटेल में गया, तो सुरु सुरु सुन मुझी याद है, कि वाइफ भी कहती थी क्या हो गया, सुवे चार वजे रोज उटता कि मैं तुन क्या होती है, ट्र्यक मैं टर्यक मैं बर्纤क्र ट्रिकमें अवीं याद इसक्साम करते है और दोनों का आपस में कोई संभड देगा. मैंने अब इसको कोशिश करके कि दोनों को आपस में fusion कर दिया. तो fusion कर दिया, नो क्यों ने कर सकते हैं, जैसे मेरे जितने भी स्टी पी हैं, सब भी स्टी पी्स की हम civil वर्क ने करते दोबारा से, वरना होता कि एक शब्द होता है रेनोवेशन या रियाबिलिटेशन कहते हैं इसको जितने भी स्टिप देश बर के अंदर वह 10-15-20 साल के बाद होते हैं फिर से वह उसको पांकूज़ाओंयाद को फाच्शा रखर्च करते हैं और चार्ट पांकाशल लगतें तो क्योंकि समय लिया था समयों यह समय लिया चांजनी करोंएशमा तो तो जो प्रोसेस तीन घंटे का तो एक गंटे में हो जाता है कि डोजिंग कर दो के मिकल होता वो भी नीचे बैड़े जाते है तो इसमें कुछ कुश्चन से कि ऐसे नहीं मैंने कि वहां पर देख लो डिली गेट पर लगा हुआ है तो वहां ठीक है गलत कहते नहीं हो ठीक है नहीं में तो आपी थेुआ हो दूसरा मैंने कभी एरेशन बढ़ा दो जितनी एर है उसके प्रहादो जो टैंक अल्डी उसी जो टीसरा में तीसरा तो कि पर आप मीडिया यूज कर रहे थे मीडिया कि इसलिए कि आप प्ली पर लिए यूजिए यह से हमने थे प्लेंसे नह सब बहां । निए जियोग भी मेरे जितने भी सी वेच्टेटमेंट प्लांट होगे इस यह कोई फिर भी पेर अभी तक क्या होता है क्या वेस्ट होता है उसका ह। कहा है उसको वहीं पर ठीकाने लगाएंगे, सब कुछ वहीं पर करेंगे, क्योंकि मैं थोड़ा दूर से देख रहा था, इसलिए मेरे सो आसानी रही, और अब हमने, मुझे फर्म कर देंगे, सारे सीरेज टीटमेंट प्लांट की कैपिस्टीज बढ़ा रहे हैं, सब की कॉलिटी को जो 30-30 था या 30-50 था 10-10 से नीचे लेके आरे हैं, सब से हम कहते हैं उसको लेक्स बना रहे हैं, आप रिचार्ज करेंगे, और मुझे पोरा कॉन्फिडेंस है कि आने वाले 2-5 साल के अंतर इस काम कर देंगे, तो क्या वाता है कि थोड़ा दूर से देखने के जए थोड़ कैते हैं, घर भी चले जाए करो, रात को तो दो-दो बज़े तक मिटिंग चला गरती हैं, तो मैंने का सब देखो क्या है कि अभी गाड़ी जलानी चीख रहा हूं है, मैंने मंत्री बने है, और उना सीख रहा हूं सब कुछ, जब गाड़ी चलानी सीख जाओं तो पिछे भ टो तो तुमखारे हो जन्ता ने तुमारे ओर एक और एक रिंच लटाया है, तुम्हारे को एक काम सेख आए, अब इसको करना है, तुम्हारा को कई चीज़े ञश्रम काजे वादे बादे आपने मैनिफेस्टों में की होंगे, कई नहीं भी की होंगे, आप नहीं भी की है तो उनको भी करो यार सिर्फ वोट के लिए नहीं करना कई लोग यह घते हैं आपको लुट मेलेगा पहले दिरखी है यह का मैं आगे के छोड़ो आगे मिलेगी नहीं मिलेगी जो तीन तीन वारी आपने जर्वार सरकार बनाई इपने कि लिखा दे तो यह इनोवेशन जो मुझे लगते हैं बहुत बड़ी चीज है और मेरा तो एक थियोरी है मैं इसको कहता है जीरो थियोरी का सिंपल सा लॉजिक है क्वालिटी 10x माले क्वालिटी को 10 गुना बढ़ाने कोशिश करो जो भी क्वालिटी आपको मिल रही है सबसे पहला को अच्छी करने कोशिश करो और मैं बहुत सी जगें दोनों जगें सफल हो गया है जैसे एक्जामपल के लिए मौहला क्लिनिक है उससे पहले डिस्पेंसरी बनती थी चार क्रोड़ों पर गया है मैंने कोई 10x कोश्च कम करो कितनी होने चीए थी 40 लाग मेरा मौहला के लिए 20 लाग में बन गया आप आज भी जाके देख लिए डिस्पेंसरी जो होगा करती थी देश में बुस सारी है कहीं टैस्ट ने होते हैं 212 कोश्च तैसे हैं जो अस्पताल में भी नहीं होते हैं दवाइए सारी मिलती हैं डॉक्टर है मों पर सब कुस हो रहा है क्वालिटी को अच्छा कर गिए कंडिशन है तो सफल हुए ना ऐसी में पानी में लगा हूं कि देखो जो कॉस्ट बीज हर कोड़ों नहीं थी उसको कम से कम नभी प्रसेंट कर लोगा है टार्गेट ही है तुम टार्गेट तो बनाओंगा ना कुछ फिर क्वालिटी को तो दोनों तरह सफलता मिल रही है त जो चीज वेल डिजाइंड होगी इसकी कॉस्ट काम आएगी उसकी क्वालिटी अच्छी होगी जो लाउजी वर्क होता है ना अगर आप सो रुपे के काम में एक हजार रुपे लगाएंगे तो काम खराब होई होगा अगर हजार रुपे के काम को आप 800 रुपे में 700 तो यह उसका भी मैं किस्सा बताता हूं जब 2015 में में दुबारा सेकंड टाइम स्रकार बनी तो एक कई सारे जान देने वाले लोग आते हैं तो मैं उन्जिनों रात रात को भी फ्लाइवर्स बन रहे थी कई सारे चल रहे थी जो फांडेशन इस्टार्ट हुई थी इनकी बिस मैं सारे डिपार्टमेंट को बलाबला कि मैंने को दो सबको दो साल में खत्म करना है तो तो एक भार बग्रा चबा होगा साथिंग जान प्रिपार्टमेंट करें तो एक तो नियुक्त करें आप नियुक्त करा दो आखिर की एक साल पहले दुबारा चालो करना और लोगों को थोड़े बहुत खतम हो जाएंगे बाकि गया और दो तो चिताना हमार तो पूरा करेंगे तो मैंने अम्ये करने निया थे और हमने सार करेंगे सारे काम पाली पाली इसा था कि हमने सारे काम वह लगबार तोसल में कंप्लिट किया और ख़तम की वरना यह होता है कि यह किसी और सपका ऩारत किया था सिप नहीं किया थो कि ऊ scrip किए था नãoày ठोड़ोगों अब तुबारा जाए ने देखेंगे पांट साल बात ल भी आफी आपने महला ख लिनिक का दिखर किया अभी कंटेनर पर कुछ महला कणिनिक का इनोवेशन किया आपके आर्काटिक माइंड ने अब वह सब्सक्राइब कर दो मुझे तो वन आफ दया था ये जिस नॉत प्रजेक्ट पहुत सारे ये करना ये करना ये करना ये करना उसमें से की भी था तो यह लिए चार मुझे जलगता हैं दो या तीन साल में पुरा कर देंगा साब मुझसे पूछते कितना से मिलागी है मैंने मैक्सिम तीन साल लगे हैं पहले साल में सो बना भी दिये थे हमने ट्रायल भी हो गया सब कुछ हो गया था पर हम बहुत बोड़ी गलती कर रहे थे हमें नहीं पता था देख को पॉलिटिक्स क्या होती है हमारे जो अपोजीश होगा कि दिली में जो लैंड है उस सेंटर का सब्जेक्ट है दिली सरकार के पास लैंड नहीं है डीडिये ने डिली डिल्याप्नेटर थर्टी सेंटर के अंडर आती है उसने पहले हम से वादा किया कि हम पांसों मौला की जगए देंगे उन्होंने गया थे सुनी के बराब पहला के लिए रोज सी बेहाले मेरे ओफिस में आने लगे अफसरों के जाने लगे उन्होंने जो आपको बताओ मैं पेपर्स बता कितने पेपर्स मगाए थे बड़ी मशूर हूई थी बस तो पूरी ज़ान लगा दिये हैं तो लाखों प्रेस्क्रिप्शन की फोटो को पे हम प्रेसर्स मगाएं कि थे तो यहा तक हमें नहीं पता था कि राजनीती इतनी गंदी भी हो सकती है तो पूरी जान लगा दी नहेंने कि भे किसी तरह से महले की मेथ कि बंद ले नीच है तो उसके बाद पता लगा कि ऐसा भी हो सकता है और फिर भी हमने हर तरीके से करके 500 स्टार्ट कर दिए हजार भी करेंगे और जो कंटेंडर में बनाने का मुक्सद है वो यह है कि साइट पे काम ज्यादा ना हो क्योंकि साइट पे जब हो रहा होता है ना तीन-चार महने लगत को यह कुछ के सकता है थोशार फेने के बना भना उंके लाएंगे तीन-चार महने साइट करेंगे तीन-चार दिन का थाइड तो कम शेक्म इन चीजों से थोड़ा बच जाएंगे ना बनने के से फिर गई उसका यह एकन गेंगे हुआ है कुछ नों इसका बेस लिए बना र पीसरा मॉडल्य बनारहे हैं इंप्रूव करने हैं इसके घृह वर्जन 2 बनाया वर्जन 3 बना रहे हैं इसके बाद तो आपने बताया कि इतना सारी कैलकुलेशन इतनी महनत मतलब लोग सरकारे चल जाती हैं वोट मिल रहे हैं थोड़ा सुकून से भी अराम से भी सरकार चलाई जा सकती थी शाम को मैंने सुना आप 6 बज़े के बाद खाना नहीं खाते हैं उसके बाद से लेकिन आप 12 से एक बज़े तक काम कर रहते हैं तो यह सिर्फ जोश से हो जाता है या कुछ और भी लगता है मतलब यह बहुत लोगों तक मैसेज जाना चाहिए कि क्या है गवर्निंस का मतलब प पॉल्टिक्स सबसे खराब केरियर हैं बट पब्लिक सर्विस के लिए सबसे अच्छी जगे अगर आपको कुछ करना है अपको लगदा कि मैं कुछ कर के दिखाऊं जनता के लिए तब तो यह जगह सही है अगर आपने लिए करियर बनाना है तो प्राद बनों इंजिनियर बनों बिजनस्मेल बनों पॉल्टिशन क्यों बंकड़ा है बहुत सबसे लोग पॉल्टिक्स में अपना के लिए बनाने के लिए तो अब इसको देन नाइत अपनी अगले एक्षिन जिनता होती है अगले पादिकी कि इसके बड़ा बाला पद लिए मेलेगा कि इससे नाइन डेज की सरकार बनी थी मैं मंतरी बना कि मेरी वाइफ का किसी ने इंटरू लिया कि या आपके हस्बेंड मंतरी बन गए आपको कैसा लग रहा है उन्हों एक टैंस बोला था कहते है वो जिनरात काम कर रहा है और मैं कहूं तो मलब हो काम के लिए पागल हो गया है क्टल आप है किसको सवाव कर देंगे हैं तो मुझे लगता है कि शएद भग्वान ने जब निमत बनाया है कि यह मुझे हो ता ना को एक तो इतना स्ट्रेस के बावजूद सुर्फ पांच छे घंटे की नीन लेकर काम करना इसमें कुछ तो आपके पास ऐसा कुछ मंत्र होगा जो अठारा घंटे काम किया दा सकता है जिस्ट अगर सेल्फ मोटिवेशन है तो मैं खुद को लगता है मुझे करना है तो तुम्हें कर कि यम्ना नदी साफ करके दिखाएंगे तो मुझे तो काम तो करना पड़ेगा मैं दूसरी को से बटाता हूं अगर मौंट ट्रेवरेस पर चोड़ना है सबसे मुश्किल काम क्या है अगर अगर आपने डिक्लियर कर दिया पब्लिक ली डिक्लियर कर दिया तो अब उसको तो हर मंच से बताता हूं कि यह कर दूँगा उसका कारण ही है कि पीछे नहीं मुड़के देख सकते हैं अब तो लोग आगे लेकर जाएंगे इसका भी रीजन है मैंने क्या हुआ कि 20-20 साल पहले ना ऐसे चाए कॉफी कोल्डिंग छोड़ दी छोड़ी थी एक साल के लिए आर्किट था साइटों पर जाता था तो जो याता था जान सब चाहें ने किसे कोफी कोल्डिंग भी पीटे यह तो नहीं कि अब यह लगता है अगर कर दिया तो लोग छोड़ेंगे निगाए को करवाई देंगे मैंने क्या इती साफ करेंगे तो अब लोग पीशे पड़ कि अब तो करने पड़ेगी हमने कहते हैं चोबिस घंटे पानी देंगे तो लोग पीशे पढ़ जाएंगे ना रेश्ट चार तरफ जाएगा ना करो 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 क्यों ने कहा था हमने तो जनता की डिमांड नहीं तो जब डिकलेयर कर दिया तो और दूसरा हमारे जो जनता का काम जा फैंडी के साथ हमेशा या तो घरवालों की निगाहों में उसके अलावा कुछ नहीं है और डेमोकरेसी में एक बड़ा एक्जमपल भी सेट कर दिया आपने लेकिन एक एकसपेरिमेंट था दोहजार तेरह में दोहजार बारा में जब पार्टी बनी दोहज है यह एकसपेरिमेंट बहुत लंबे टाइम तक याद रखा जाएगा जरूर देखो लोगों को ना मैंने स्टार्टिंग में बताया आपको कि यह मान लिया गया था अलगला केरियर सुन से पॉलिटिक्स केरियर है पॉलिटिक्स एक पब्लिक सर्विस है यह लोगों को नह पहली बारी पहली बारी द्यू गहा कि अरे हम तो अपनु स्रागार बना सकते हैं जिसे इती ही तो जिंश्क्ते हैं तो इसको पहले लगता था यार इन बड़े-बड़ी पॉलिटिकल प्राटिकों कोई हरा नो सकता तो लोकतंत्र की यही तो खुबसूरती है कि जो आदनी बलब ऐसा नहीं के अटर्नीटर तक बही रहे इसको चेंज भी क्या जा सेता है जनता के काम के लिए आ सकते है तो यह जो कर लें बहुत बड़ता एक्सक्रीमेंट अब तक दशका थी निताओं को कुछ जनता के लिए करने के अश्रकाथ थी नहीं अप्छों को कितना प्रेशार है थे सार्कारों को कुछ-कुछ-कुछ करने की पड़े हैं आम बिजली को लेके ऐलान हो ने शिरू हो गाए पूरे यहां पर आस्मान में बहुत सारे जावाज हैं कि यहां में रिपोर्ट के करीव है एक कुछ आपने मुझे बताया था एक बार में चाहूंगा सत्तक पहुंचे वो मैसेज़ देखो जब मैं बहुत छोटा था ना घर में खिड़की थी उस खिड़की से रोज एक वाई जाज यहां पर हम बैठे हैं तो 20-20 जा चुके हैं एक जहाज जाता था बहुत छोटे के मेरा स्कूल सेकिंड शिफ्ट में था बारा साड़ा बरावज जाते थे तो सुबह 10-11 करीव वह जा जाता था तो जहाज को देखके ना मैं खिड़की से देखा करता था और सोचा करता था है कभी यह करेशन नहीं कभिया सोचा ने जहाज में बैठ सके इतनी हमध नहीं थी कि मैं सोचना होय तो यह सोच लो के वाजcoming कैसे आप ने समय करहते हूं कि एक ही दिन में तीन तीन चाचार रहे हां याज में बैठना पड़ा तब मुझे लगा कि देखो इस सोसाइटी ने बहुत कुछ दिया है एक ऐसा बच्चा जिसको जिंदगी में सोच निपाया है बच्पन में बैठना है वह बार बार बैठ पा रहा है तो पस यह था कि इस उपके सामने एक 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 इस्विटर्ण पैसार में एक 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 एंटलॉक्तीशन ब्याट है हम उसे पॉली एक प 스ंसर कॉछ मैं भ arsenal कि लिख से कि मैं अध distort हो चुका थे मेरे साफ अपका अना हुआ कैसे है बहुत सारे युवा निताओं से हमारी बात भी पाटी के वो अन्दोलन में थे फुल टाइम हो चुके थे मेरे साथ भी ऐसे हुआ कि मैं फुल टाइम हो चुका था मनी नहीं लगता था कहीं और मेरे बास कुछ छोडने के लिए उतना था नहीं तो में कोई राजनेती के बारे में कल्पना भी कर ले बड़ा चंबे से कम नहीं है आपने डिशन कैसे लिया देखो ऐसा बात है जब अन्दोलन स्टार्ट गवा नहीं तब अन्दोलन में हम लोग सबी लगे जाते थे पूरी फैमिली साथ थी माला किसी को बच्चों को साथ ल नहीं चीए चलो फैसला हुआ पार्टी बन गई तो मैं जिस जगह पर रहता था साथ सुतियार में उस असेम्ब्ली कंसिजिएंसी में आम मादीं पार्टी बनी चब्विस नॉबर दोजार बारा पार्टी के बास एक भी वलिंटर नहीं था तो ढूंड़ां के देखा सतनर आपको मदद करूंगा सब कुछ करूंगा पर आइक नोट बी पार्ट ऑफ दिस के देखा ना तो आपको कहक उन रहा है मैंने घर पर बात की वाइफ से क्या मतलब है अरे हम तो मिडल के लोग हैं प्रेक्टिस करते हैं सब कुछ है हमारा बिजनेस चल रहा है ठीक ठाक है मैंने का अंधौल हम het कि राद्ब बाढ़ती है मैंने मैंने डाप कह दिया तो मैंने इलेक्ष्ण की बात कह से आ गई तो मैंने सबसे पहले कंडिशन अर्विंजी को यह बताई कि मैं एलेक्शन नी जड़ोंगा तो अब मैं संगठान मनाने लगा संगठान की बड़ी अच्छे च्छी यादे हैं याद में ह확ा एवरे संडे एक पार्क था उसमें जाकि हम भो लगाते थी कुछ लोगों बढ़ा के कि मंदिर से महां शाज लीगा धिए थे मेरे से रियुटा था मून्दा होता था deh सा उसका घ्रूं कि देखो देश के अनदर क्या बदलाव के जूरत है ये क्या जूरत है वैसे करना चाई एक कभी किसी पार्डिन कभी किसी इसफर की लगम कभी होआ चलता रह देख देदेँ का समिक्राव दिया अब क्या हुआ कि 2013 में जब एलेक्शन थे पार्टी ने सिस्टम बनाया था कि जिसने भी एलेक्शन लड़ना वह फॉर्म भरेगा तो हमारे से बहुत सब्सक्राइब लोगों ने फॉर्म भरा मैंने फॉर्म नहीं नहीं था उसके दर नेक्स्ट लेवल होता था था फॉर्म इंट्रिव बने बाद इंट्रुव होते थे लगके और इंट्रिव जिस दिन स्टार्ट होते थे नॉर्मली एक दो दिन की और ज़ती होगों अजा प्र शॉतलिस नहीं थी और शॉटलिस में दो तीन-चार लोगों का नाम होता था फिर वोटिंगारा खराक जनता से कि तुम्हें नहीं हो सकता हुए तो मैंने फॉम नहीं बहा हुए जस दिन इंट्रूइस च्ट्रडूड थे पता लगा भी इतनी तर्क से इंट्रूइस च्ट्रूड नहीं कि अ जम्हारा और अर्विंदी को मैंने मैसेच डाल दिया है कि इंडिया से भार जा हूं दॉस दिन के लिए और मैंने एरपोर्ट से मेसेज किए था अपना दिल्ली वाला सिम कार बंद किया नहां वाला क्योंकि मुझे पता था कि केंगे वापसाजाएए कि अधर के लिए बाहर चला गया बड़ी इसी काहनी है जिसे गहते ना जब भार गए समुदुर के किनारे में घुम रहा था तो सब्सक्राइब की बात है इस चोटी सी पानी सी पानी की पतली सी धारा ना समुदुर में जा रही थी ज़िए बच्चे निखेलते मैं इसका वि जाना उसको जादा रोकने की कोशिश नहीं करने चाहिए जो हो रहा है ठीक है लेट इट भी तो मेरे वापस जाने तक भी शॉट लिस नहीं हुआ तो मैं फॉर्म भागा उस टैम पी मेरे दिमांग में आया जबकि नॉर्मली होता था कि जिस दिन इंटरूई स्टार्ट जाना चीए था दस दिन बाद वापस लोटे होंगे दस दिन बाद वापस लोटे श्याद दो यह दो जुलाई यह तीन जुलाई का डेट थी मैं वापस लोटा हूं मैंने फॉर्म भर दिया जी फॉर्म भर दिया तो फॉर्म भरने के बाद शॉट्लिस में नाम आ गया फिर उसके बाद 23 जुलाई 2013 को मेरा टिकेट अनॉंस हो गया जिए सतिंजन को मेरे घर में तो मेरे फादर कहते हैं कि तो गुंडोगा काम है शरीफ लोग पे इलेक्शन अधिया जाए मेरी वाइफ कहती है क्या कर रहे हो हमारी फैमली है बच्चे है एक एलेक्शन लड़ा है मेरी छोटे अलिवेटिव तो आठी ग्लास में पढ़ती थी वह कहती पापा आप तो अच्छे आदमी हो आप नेता क्यू बन यानि अच्छा आदमी नेता नहीं बन अधिया बच्चा तो इसको इंप्रेशन जो पढ़ा हुआ नेताओं का भी था ना अब घर में तो तैल का मचिगा चारो तरह कि यह क्या हो रहा है बड़ी पाटी का टिकेट मिलने पर लोग ढोल नगाडे बचाते हैं मेरे घर में चारो तरफ से उल्टा से अलगा था था 21 जुलाई को टिकेट मिला था और 24 जुलाई को मैं तिहाड जली में था क्यों आम आदमी पार्टी से इलेशन लड़ने की जुर्म था ना अच्छा तीन दिन बाद मैं तिहाड जली में था वो केस खतम हो गया बाइजद केसिस क्रूजड और वो दिखाने के लिए अगर आ 22 जुलाई को मैं तिहाड जली में था दो दिन जली में रहा तो महां पर मैंने सोचा मैं इस उमर में जाके माबाप को कितना कस देंगे इस एज़ में जो किसी को आज तक कोई पुलिस केस नहीं हुआ कुछ ऐसा कुछ नहीं हुआ तो थोड़ा जीव सा हो जाएगा तो मैं मन बना के वापसी में जब आया रात के शाद आठ बजगे था आठ नो बजगे था जो बहर पहुंचा हूं मैं मन बना के आया था कि मैं इलेक्शन नहीं लिए घर गए तो महुली कुछ और था मेरे फादर जो पहले कह रहे थे गुंडों का काम है अब वह कहने लगी कि नह चुकी है उनने पता है उनने था उन्हें पते हैं बोटते के इंडरा गांडी टेश किर थे एख तो किया उन्हें सब्सक्राइब कर दो नटकिकिशन लड़ रहे थे चलो ठीक हमारी परसनल बाद थी ना हमारे लिए गलत था पर इस लोकतंतर के अंदर को एलेक्शन लड़ कि उनका खराब होगी वो कहते है बेटा अब तो जिस रस्ते पर बढ़ा लिया ना अपकी शेटने में कोई बात नहीं है यह तो अंतराय है मलब जिसे कहते है विगन कहते है वो है कि इनकी परवात में जो होती है मुझे असा लगा था माबाप को बहुत बेज़ती महसूस हो होगी होगी ऐसा कुछ नहीं था उनको प्राउड नहीं हमारे बेटे में कोई गलत काम नहीं किया और इसके लिए पूरी सपोर्ट थी है और मेरी वाइफ कि कहती है कि अब तो मन भर गया होगा अब तो जेल भी होए है अब तो बस करो उसके दो दिन बाद मेरे उपर फिजिकल असॉल्ट हुआ तो जहां मैं डॉक्टर से एक्सरे वगरा कराया ना वो हमारा फैमिली फ्रेंड था तो उसने एक्सरे एक्सरे कर लिया तो उसने क्या किया उठा कि पूर फोन कर दिया कैसा ते लिए ना चैस्ट में काफे चोट क्याती है अब तो चाहिए कोई गोली भी मार देना तब भी पीछे नहीं अटेंगे तो उस 2013 के एलेक्शन में सबसे ज्यादा मेरी वाइफ ने और मेरे फादर ने उन दोनों ने मुझसे भी ज्यादा उन्होंने अग्रेशन में काम किया उन दोनों को लग जादा मेरे मैंने भी मालब कसम खाई थी मैं उसे कुछी मेने पहले ना प्रेटोरिया गया था साउथ अफरिका में माहत्मा गान्दी को जहां दख्का दिया गया था ना एक बहुत बड़ी प्लेट लगी उसी जगह पर पूरी स्टोरी ले लेखी है माहत्मा गान्दी ले उसमें बस भी यही था कि जिन लोगों मैं अटेक किया था उनसे बदला लू या इस पॉलिटिकल जमाद से बदला लू तो मैंने कसम खाई थी कि मैंने जो जूते पहने हुए थे ना कि इनको तब बदलूँगा जब मैं हरा दूँगा समय आने हुए और मुझे आज भी याद है 28 12 दिसंबर 2013 को जो मैंने शपत ली थी ना रामलागराउंड से तो मेरे जूते फटे हुए और मेरे यह मुठा जो ना पूरे जूते से भागता पूरा उठा तो किसी मीडिया वाले ने मेरी फोटो मना ली अच्छा थे देखो जी मंत्रे की शपत ले गया है जूते फटे अब कि अधिया था मैं हर घर में गया चौते में पे गया हमें तो कुछ जानता नहीं था कुछ नहीं था लोगों को बता दिया देखो जी मैं यह हूं कहां रहता हूं और आर्किटेक्ट हूं यह काम करता हूं आपको ठीक लगे कर लेना आप से मूट माग़ आए बस इससा तो वो जीतने का कारण यही कहानी ही बह्ता त्यक्र। में बदार पढ़न जिसे कह सकते हैं फॉलिक स्कूड हुआ है चॉस से नि वा था बाई चॉस नहीं कह सकते नहां चाते हुए जिसके ड्रेस्टरिन तो नहीं होगी उन दस चीजों में था है कि बहुत लंबे ट्रैक पर जाना है कम से कम महीने भर के ट्रैक पर जाना है समुद्र के किनारे हैमॉक में लेटके किताब पढ़नी है किताबे लिखनी है मोटिवेशनल स्पीकर बनना है लोगों की हेल्प करनी है मदर के अपने साथ लेके जाना है जो भी मेरे पास आए उसकी मदद किसी भी तरह कर सको सोसाइटी के अंदर रिफार्म करने इस तरह के दस चीजे मैंने लिखने कि दस बर यह पढ़ा उसको जितनी बारी में पढ़ता गया हूं इसमें पैसी की जुरत थी कुछ भी नी था इतना पैसा तो इतने साल के प्रेटिस कर लिए अब यह जीमन तो चल सकता है हमारे कोई बहुत जादा इच्छा ही भी नी थी देखो मैं चाय कोफी कोल्डिंग नी भीता मेरे कोई परस्टे थे नी कभी जिंदगी में कोई खर्च नी किया वाइफ तो कहते हैं अगर पांसो रुपी भी दे ना पंद्रा दिन बार देखे तो पांसो रुपी जेमी मिल सुबह से लेकर रात तक तो वो मेरी जिंदगी का टर्निंग पॉइंट था उस दिन मैंने फैसला किया कि मैं पचास साल का जिसनिन हो जाओंगा पैसे के लिए काम ने करो क्या है और पचास की सेंटिटी क्या थी मेरा मनना ही था कि कहते हैं आदमी की आयू सो साल होती है जीरो पे पैदा होता है सो पे जागे मर जाता है अगर सब कुस अधर्स रहे तो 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 यह पीक कप आएगी पचास पे पचास के बार डाउन को है अपनी वाइफ को जाकि मैंने कि आधिया मैंने कि देखो पचास का जिसनिर मैं हो जाओं गया उस दिन से मैं पैसे के लिए काम नहीं करोगा वाइफ कहती है आज छोड़ दो मुझे क्या फ़र्क पड़ता है यह ने जाला है इसी वाइफ दूदी से नहीं मिलती है तो उ मुझे निकला हुई पूरा हो गया वह अनना अन्दोलन लगता है मेरे इस सपने को पूरा करने के संकल्प की वज़े से स्टार्ट हुआ और मुझे तीन साल वेट नहीं करना पड़ा मेरे प्रेक्टिस उसी साल बंद होई उसी साल सब के छोड़े है भगवान ने का भई त कपेंटर बरन दू अन दस चीज़ों में मैं बता दूस्म में रजिट वेरा चाज़य बर्दानी था मंति चोड़े हैं यह सथे मले किया होता ही मैं तो हमारे तो कुरे पराइवार में वर्टिकली वर्टिकला उन कोई बी कभी गाउं का परधान नहीं बना नहीं बो अरग को यह था कि किसी की मदद करनी हो ना यह मुझे रखता है कि शायद परिवार से मिला मेरे फादर भी हर एक की मदद करने के लिए त्यार रहते हैं अपने जो भी कर सब्सक्राइब के बाद जो उनसे पढ़ने आ जाए हमारे परिवार में दूर दूर मेरा जैसे आला था उसने कि आइटिफिया अब आम डिया हो मेरे पा सतिया सो कह जाए है को comment कि हरती तो हरने की जी क्या मदद कर सक्टे करते थे तो हम अबढ़त करने का तो ठोड़ा भूं महां से मिला तो आने का तो मुझे लगता है संकल्प की वजए से आंदोलन हुआ और एक संकल्प और भी है जोसका मुझे लगता होगा पूरा वह यह था जब मारे शादी हुई हुई तो हम स्कूटर भी गुमते थे मैं और मेरी वाइफ यह तक स्कूटर था हमारे पस मेरी आदफ थी पहले सी कि चो एक दिन कहती है आपको क्या प्रधान मंत्री बना जो सारे देश की प्रॉल्म सावल करते रहते हो तो उस दिन मेरे मुझे से निखला आपने का पॉल्टिक्स में आने का कारण दो इकारन है दोनों बता रह पहला पता दे दूसरा बताता हूं मेरे मुझे ऐसी निकला प्रदान मंत्री के सलाकार बनने की लिए और जो 47 वर्थ दे पे जो मैंने जो जुलिशन लिया था उसको पूरा करने की लिए मुझे पॉलिक्स में पहुचा दिया गया तो आपको प्रदान मंत्री मेरे लिए बनना पड़े गा क्योंकि मेरी डेस्टिनी में लिखा है कि लेकिन उस बकेट लिस्ट में लोगों की हेल्प करने के सिवाब बाकी सब क्या हुआ नहीं उस सारे दिल से कर रहे हैं देखो ऐसा है क्या होता है कि जो भी कर रहा हूं उस दस में सी करना था उस दस के भार में करना था उस दस में सी कर रहा हूं आज आज तो गुमना जाना पब्लिक सर्विस के लिए क्रों गजय के लिए मोज पर जो से त्यार हो रहा था जो भी हो रहा था जो बहुत बड़े स्मारे चोटा सोचा उन्हें तॉल्टा सब्सक्राइब तो आस्मान Witold तो जादा सोच लो यह तो यह पने में ले ने बनाएं पिर चाहिए करने से सब कुस होता लोग इस वोग शोचते है कि करने वह इस自ए बड़क के स्थार्ट है उसका इतना छोटा है उसका इतना चोटा से इस नहींदा दिखता वी नहीं, जरा सपिए कि यह सोच नहीं करो बन भाद का इस आपकी बहुता नहीं पना को बन सकती है उऔर इस सोच से इस्टार। एक famous saying है leaders don't do different things they do things differently आप से बात करते हैं मुझे आदा रहा है लेकिन इन सब चीजों के बीच में ये enforcement agencies ने आपको बहुत बहुत दिनों तक परशान रखा वो समय कैसा आपके लिए मेरा नाति को ये मानना है तक मैंने इस जीवन में और की साक्षण कहीं एक नाइं एक हुआ कि यसी मेरे आपने करद्येकिश न पढ़े तहों मेरे यह आई सुन हुझ मीयत फ़नते है तो इसका मतला यह तो मतला है चिजह करम सामने एह. दूसरा यह लूद आता है तुम कुछ अच्छा करते हो ना तो यह तो स्टेम्प है कि आप अच्छा कर रहा हूं तो वह ऑफिशल स्टेम्प लगा रहे हैं कि भी सतिन दिजयन कुछ कर रहा है इसलिए इसके पीशे प्रज़ाओ कुड़े रहे हैं डर एक खाउचान के अंदर नहीं ऐसी बात नहीं है बहुत साथ लोग मेरे बड़ी ज बात है बुझे याद आ रहा है एक बडिए मैंने मेरी क्वेश्टिन हो रही थी तो मैंने कभी देखो जितने केस्ट मेरे उपर बनाए है जितनी मेहनथ मेरे उपर कर रहे हैं इतनी दाओ दी मिराहिं पर कर लेते हैं तो यह तो नोकरी है उनके अंदर बेग इंसान होगा इसा था मैं बताओ एक बड़ी ना रोत नाम तो मैं जानता भी नहीं वैसे कोई ऑफीसर था जो आपकी जासुसी करते हैं अब हमारे पब्लिक हीरिंग जनता से मिलते हैं अभी करोना के वह से बंद है वैसे पहले हुश्टिक है तो एक बड़ी वाए उनकी जूतों से मैंन किस की जासुसी कर रहे हैं अब नसीदा पूछ लिया उसने बताया जिस घर में और जिस अवेली मी पैदा हुए थे वहां तक चलेगे मैं बताओ क्या नक्षा है किए सेंटर में कोट याड़ है तो कमरे बने में अब नक्षा दक बड़ा था उसको देखिया है कैते हैं वहां तक हो आया है आपके जितने रिष्टदार हैं मल गाउं से पैदा गाउं में बागपर्ट डिस्टिट के के टल गाउं में मैं पैदा हुआ कि आपके सारे इसारों के पास हुए मैंने वहां क्यों गए प्री पकड़ में आए किसी ने कुछ निया कुछ नहीं मिला गई है कि अबने तो आप प्रैक्टिस करते थे अर्किटेक्टर की हम शीवा मार्केट में गए मंगूल पर जी गए हम राजा गार्डन कए मैं मांगे हो गए तो दुकान दरों से पता कर गया है कैसा आदिने हैं कहते कि आपकी बिल्कुल हमने क्लियर कट दो दी है कि इससे बढ़ी आदम मिलेगा नहीं तो मैं फिर कहते हैं नहीं देखो पॉलिटिक से तंग तो भी करेंगी चोड़ेंगे तो उसके बार तो इसके बार सबस्तार बहुत मुश्किलों अबराभी है सफर लेकिन आप किस तरह स हैं मैं दिन से शाम तक आपको देखता हूं कि किस तरह से आपको अपने काम को एंजाय करते हैं एक इंस्पिरेशन है हम सब के लिए भी और मलब चुकाने वाला भी है कि कैसे कोई विक्ति सवी मैं सोलागंटे शातरा तो आम बात है कई तो इससे भी जादा काम कर सकता है और इ मारा हमारा पूरा यह यह कि लोगों के साथ साथ हमारे पार्के किरता हूं तो कि finanses पहुंचए कि यदि इस पार्टी में आपको आगे बढ़ना है तो इस दरजे की मेनद कर लेंगी जी अपने आपको आगे बढ़ने वाला पॉइंट होना नीजिए अगर आपको आगे बढ़ना एक कोश्च निगलाता है अगर आपको किसी के लिए कुछ करना है समाज के लिए कुछ करना है जो करना काम करो, तो जिसने भी 오래शन के लिए पबलिक सर्विस में आना हुए जनता की सवा करनी है तो यह बहुत चल रहा था भी सतिन जन्गों को अर्स किया जाएगा यह पर सो अर्स किया जाएगा अब अर्स किया जाएगा तो लोग तो लोग वकील के पास जाते हैं वकील को बलाते हैं उसे बात करते हैं मिटिंगें करते हैं मैंने त्यारी क्या की थी हमारे त्यार जल मेर में ते लिए मैंने से पूछा भी यह ताओ कि अंदर इस पूछा जो तो दो दिन के लिए ता दो दिन तो नहीं भूका रहे लिए था नहीं अंनिया जब तक मन्मंदि में घाता तो मैंने फूट खा लेता हूं उन दो दिन में फूट भी नहीं मिला था मैं दो दिन पानी पर लिया मुझे कोई दिक्कत नहीं थी मैंने वह सब लंबा रहना पड़े दो चार शीमेन रहना पड़े फूट में जिंदा रह लोगा फूल बात में फूट मिलता है कि आजी मिल भी त्यारी कर रहा हूं ना आने वाले समय की को सकता है तो चार छे में और महत्मा गांदी रहा है तो आगर अगर मैंने ऐसे कर्म की यह जिसकी व्यावर जाना पड़े तब मुझे शर्म आए तब मुझे तब मैं कहा हूं कि गलत कि अ चाहिए कोई नहीं कि घुठ अब कोई में घूठ नियुक्त लिए मुझे लिखने के लिए जरूर चाहिए अक कितब भी चाहिए लेक काफी पान्या प्रॉज़ और एक खाने के लिए मैंने ये तैयरी की थी कि लोग अंदर जा के रहना पड़े तो बड़े पूस्ट को आश्चिर हो रहा था कि लोग तो वकीलों से बात करते हैं जुगार लगाते हैं अप्रोच लगाते हैं मैं अपने दूसरा तैयरी कर रहा था कि अगर ऐसा जमुका है तो मैंने घर पे भी देखो मेरे को तो काफी स्टेबल था पर मेरे बच्चों के लिए थोड़ा सा मुश्किल रहा है जैसे एक आरोप लगा था वो दो क्रोड़ वाला कपिल मिश्रा ने दो कोड़ का रोप लगाया तो मेरे बेटी का नाम स्कूल में रख दिया दो क्रोड़ तो बच्चे टॉंट मारते दो करो और उसने लिखित में माफी मांगी बाद में कि यह पॉलिटिकली मॉटिविटेड़ था मैंने जोटा आरोप लगाया था तो अब देखो इस तरह कि आरोप लगिए उन पर जान चल रही है यह चल रहा है तो थोड़ा सा होता किया कि ठी है पॉलिटिक्स है मैं पॉलिटिक्स में आ गया यहां तकर रख सीमित करी बार बार को जीत पहसी उतना ठीक में है तो पुरी राब भी बात करें तो चल चलते हैंगी और बहुत सारी चीज़ें आप कर रहे हैं एलेक्शन नजदीक हैं एक मैसे जरूर पहुंचना चाहिए कि किस किसम के लीडर किस किसम के व्यक्ति आमाद्वी पार्टी को सीच रहे हैं और जैस्तरह से आपने कहा कि अर्विन जी काम देते हैं जिम्मेदारी देते हैं पद की बात महानी चलती तो जो व्यक्ति जुतना डिजर्व करता है उसस देख लेते हैं कि कौन क्या कर सकता है क्या नहीं कर सकता है उसको कुरा सबोर्ट भी करते हैं हर तरह तरही से पीछे नहींहीं हटते मरा यह इनकी खास्यात है कि ऐसा नहीं है कि वह पीछ अड़ गया है वरना तो कोई होता थे मालों मेरे पर जैसे जुटा अरॉब लगे तो बी मैं क्यों कि ब्राइब तो ने पहले बुला कि खुद समझा सारा कुछ पहले भी बता रखा थे मेरे पस कुछ नहीं है और सब उस पता सा सब कुछ दिखाय जिन्हों ने एक भी मंत्राले ने रखा अगर अपने पास ही मंट्राले हों तो मॉनिटर कोण जरूं में फिर आप्याले बड़तर होगी हो कि नहीं 1 को चे मंत्री है यह सब को मंत्री यह का मौ बहुत बड़िया और बहुत शुब गाना है कि आप बढ़ान मंत्री के सालाक आप जरूर बने, हम सब उस दिन की वेट करने है, बहुत समय निगाला आप में बहुत शुक्रिया, बड़ी प्यारी लोकेशन है, आपकी बनाईवी लोकेशन, बहुत शुक्रिया जी सब का आपका.